तो यार ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक बहुत अच्छे बच्चे का, मतलब जो मेहनती बच्चा है, उसका स्टोरी सुना रहा हूँ। एक बच्चा था जो कि नीट का प्रिपरेशन करता था और नीट के प्रिपरेशन के समय में हर टेस्ट से पहले वो बहुत मेहनत करके जाता था। मतलब जो भी सिलेबस होता था ना टेस्ट का, उन सारे को अच्छे तरीके से रिवाइज करता था और रिवाइज करने के बाद जब वो टेस्ट सेंटर पे जाता था, रास्ते में ये सोचता भी था यार कि आज मुझे बिल्कुल निगेटिव नहीं करना, आज मुझे अच्छा स्कोर करना, आज मुझे पिछले टेस्ट से इतना इंप्रूवमेंट करना, हर चीज़ करके जाता था टेस्ट देने के लिए। और टेस्ट जब दे के आता था तो टेस्ट में पता नहीं अपना अच्छा इफिशियंसी लगाता था, टेस्ट पेपर सही से अटेम्प्ट भी करता था, बट रूम पे आने के बाद क्या होता था, जब वो मार्क्स कैलकुलेट करता था तो बहुत सारे क्वेश्चन उसका निगेटिव हो जाते थे। लेकिन जब वो निगेटिव वाले क्वेश्चंस को रूम पे बैठ के सॉल्व करता था तो टेस्ट पेपर में आने वाले 180 में से 180 क्वेश्चंस वो खुद से सॉल्व कर लेता था। तो उसको ये देख के ना थोड़ा सा कॉन्फिडेंस तो आता था यार कि मेरे पास नॉलेज तो है, लेकिन प्रॉब्लम ये हो रहा है कि हम टेस्ट पेपर में टेस्ट के समय क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन वो बच्चा इस चीज पे काम करते गया, काम करते गया, हर टेस्ट में थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट होते गया। बट नीट में क्या हुआ कि वो एक एवरेज बच्चा था, कभी भी उसने साढ़े चार सौ प्लस स्कोर नहीं कर पाया था टेस्ट में, बट हर MOCK TEST को सही तरीके से एनालिसिस किया, हर चीज करते गया और नीट में उसका पहला बार में सिलेक्शन भी हो गया था। और वो बच्चा आपके सामने, मतलब मैं ही हूं, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में तुम्हें यही बता रहा हूं कि आखिर किस प्रकार से हम MOCK TEST में अच्छा स्कोर करेंगे। मैं आपको बता रहा हूं कि पिछले कुछ दिन पहले मैंने ये पोल डाला था अपने टेलीग्राम पे। मैं सारे स्टूडेंट को तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया। एक कैटेगरी वन ऐसे बच्चे जो 400 साढ़े चार सौ से नीचे नंबर ला रहे हैं, एक कैटेगरी टू ऐसे बच्चे जो 600 और 500 के बीच में हैं, ठीक है, और एक कैटेगरी ऐसे बच्चे जो 600 से प्लस स्कोर कर रहे हैं। I know कि वो बहुत कम होंगे। अब हर एक स्टूडेंट के लिए अलग अलग सॉल्यूशन होगा। ऐसा वीडियो आपको कहीं नहीं मिलेगा जहां मैं डिटेल में बताऊंगा कि आखिर किस प्रकार से आप मार्क्स इंप्रूव कर सकते हो, रैंकर भी बन सकते हो और सिलेक्शन भी ले सकते हो। कैटेगरी टू और कैटेगरी थ्री के स्टूडेंट जो भी हैं वो अगर सही से काम करेंगे जो मैं बताऊंगा तो उसका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाए। और जो कैटेगरी वन के बच्चे हैं वो छह सौ प्लस ला सकते हैं। अभी जो मैं बातें बताऊंगा वो ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर वालों के लिए है। अगर आप 2025 के स्टूडेंट हो या फिर और किसी भी एग्जामिनेशन के स्टूडेंट हो, नीट हो, जेई हो, कोई भी हो, ये तरीका आपको फॉलो करना जरूरी है। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे रहा हूं कि Unacademy एक इवेंट कर रहा है आरंभ 2024। ये एक बिगेस्ट इवेंट होने वाला है नीट और जेई कैटेगरी के स्टूडेंट के लिए। आप अगर 2024 या 25 कोई भी स्टूडेंट हो तो ये इवेंट को आप जरूर अटेंड करना। ये जो इवेंट होने वाला है इस इवेंट में चार बिगेस्ट सरप्राइजेस रिवील भी होगा और ये बहुत इंटरेस्टिंग इवेंट है क्योंकि इसमें बहुत सारे सेलिब्रिटी भी आने वाले हैं, लाइक कार्तिक आर्यन, सानिया मिर्जा और करण जौहर, बहुत सारे ऐसे सेलिब्रिटीज़ भी हैं जो इस इवेंट में आएंगे। तो बहुत इंटरेस्टिंग इवेंट है। तो भैया ये जो इवेंट है, ये इवेंट कहाँ पे होगा? तो ये इवेंट 7 अप्रैल को होने वाला है, 1 पीएम से लेकर 3 पीएम के बीच में। इसमें काफ़ी सारी चीज़ें आपको सीखने को भी मिलेगा, कुछ सरप्राइजेस है जो कि आपको पता चलेगा। तो ये इवेंट हम आखिर अटेंड कैसे करेंगे, तो इसके लिए हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल रहा होगा यूट्यूब चैनल का, उस लिंक पे आप क्लिक करो। क्लिक करने के बाद आपको एक शेड्यूल्ड लाइव दिख रहा होगा, वहां पे जाके आप उस वीडियो को लाइक भी कर सकते हो और साथ ही में एक नोटिफाई मी का एक बटन दिख रहा होगा, उस पर आप क्लिक कर दोगे तो जैसे ही वो लाइव स्टार्ट होगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। I am hundred percent sure कि ये जो इवेंट है वो आपके नीट और जेई के प्रिपरेशन को एक नया मोड़ देगा और आप एक बेटर तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हो। और ये बहुत इंटरेस्टिंग इवेंट होने वाला है सच में। मैं तो उसका पार्ट नहीं बन पाया क्योंकि मेरे, आ, मेरे पास अभी टाइम नहीं है। तो आप जरूर उस इवेंट को अटेंड करना। बहुत सारे टॉप टीचर्स हैं वो भी उस इवेंट में आ रहे हैं, तो भैया वो इवेंट को आप जरूर अटेंड करना, लाइव आप अटेंड कर सकते हैं। अब हम बात कर रहे हैं कैटेगरी 2 और कैटेगरी 3 के स्टूडेंट के लिए कि आखिर किस प्रकार से आप मार्क्स इंप्रूव कर सकते हो। आपका स्कोर अगर 450 से 600 के बीच में है तो इंप्रूवमेंट करना थोड़ा डिफिकल्ट तो है। आपको करना क्या होगा, जब भी आप MOCK TEST दे, दे के आते हो ना, तो सबसे पहले आपको 200 क्वेश्चन, MOCK TEST में जो 200 क्वेश्चन होगा, 200 के 200 क्वेश्चन का आपको सॉल्यूशन पता होना चाहिए। चाहे आप खुद से सॉल्व करो, चाहे आप अपने फ्रेंड से डिस्कस करके उसका सॉल्यूशन निकालो, चाहे आप सॉल्यूशन दे के करो या फिर आप टीचर से पूछ के करो, लेकिन आपको 200 के 200 क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको पता होना चाहिए। जैसे ही आप टेस्ट पेपर दे के आए, पेपर देने के बाद, ये मैं वैसे कैटेगरी के लिए बता रहा हूं जो कि अच्छा, थोड़ा बहुत अच्छा स्कोर कर रहे हैं, बट स्टिल आपका सिलेक्शन नहीं होगा, इस नंबर पे सिलेक्शन हो ही नहीं सकता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, पेपर एनालिसिस करना है। ये थोड़ा क्रूशियल स्टेप्स है, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है कि आपको पेपर एनालिसिस करना है। कैसे करना है, देखो उसमें क्या होगा, कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे, कुछ नहीं मैक्सिमम क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपने करेक्ट कर लिया, कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे इनकरेक्ट होंगे, कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो अनअटेम्प्टेड रह गया, और कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसको आपने छोड़ दिया इस वजह से कि यार वो कंफ्यूजिंग था, और कुछ क्वेश्चन जो आपने सही करा है वो क्वेश्चन भी, इसमें बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होंगे जिसको आपने तुक्का मार के सही कर लिया है ना, आपने सही से आंसर तो नहीं ला पाया, बस गेस करके सही कर दिया। तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस आपके पेपर में होंगे। आपको क्या करना है एज ए गुड स्टूडेंट, अगर आपको नीट में अच्छा स्कोर चाहिए तो आपको ये करना है कि ये सारे क्वेश्चन को प्रॉपर एनालिसिस करना है कि आखिर कोई क्वेश्चन करेक्ट हो गया तो वो मैंने करेक्ट कैसे किया था, अगर आपका वो इनकरेक्ट हो गया तो आखिर क्यों इनकरेक्ट हुआ, ये भी तो आपको जानना जरूरी है ना, ताकि वो मिस्टेक आप दोबारा से ना करो। और कुछ क्वेश्चन अनअटेम्प्टेड रह गए होंगे, अब जो क्वेश्चन अनअटेम्प्टेड रह गया तो आपको ये देखना है कि क्या मुझे थ्योरी नहीं आता था, या फिर थोड़ा बहुत डाउट था, या फिर थ्योरी आता था मैं रिकॉल नहीं कर पाया, रिवीजन कम था, प्रैक्टिस कम था, आखिर क्या रीजन था ये क्वेश्चन ना बनने का।
देखो तुम एक अच्छा स्टूडेंट हो क्योंकि तुम साढ़े चार सौ नंबर प्लस स्कोर कर रहे हो, तो you are a good student. आप ये सारे स्टेप को जरूर फॉलो करो। आपको पता चल गया कि यार ये रीजन से मेरा, अ, इनकरेक्ट हुआ, ये रीजन से करेक्ट हुआ। अब आगे समझना, पेपर एनालिसिस करने के बाद आपको ये करना है कि जो भी चैप्टर का वो टेस्ट हुआ था उन सारे चैप्टर का आपको एक बार नोट्स को रिवीजन करना और आपको देख सारे करेक्ट हो इनकरेक्ट हो कोई भी चैप्टर हो, आपको एक बार नोट्स रिवीजन करना टेस्ट के बाद और जाके देखना है यार कि अच्छा यहां से क्वेश्चन बना था, मुझे पता ही नहीं चला कि ऐसे क्वेश्चन भी बन सकता था। ये आपके दिमाग में थॉट आएगा तो आपको प्रॉपर नोट्स रिवीजन करना है, करेक्ट और इनकरेक्ट और अनअटेम्प्टेड सारे चैप्टर्स के, ठीक है। एक बार नोट्स रिवीजन कर लिए, आपको सारा चीज रिकॉल हो गया, रिकॉल हो गया। उसके बाद एक बार एनसीईआरटी हाईलाइट कर लो, जो भी आपने इनकरेक्ट करा, सॉल्यूशन आपको पहले करना है। मैंने आपको पहले बोल दिया कि आपको एक एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन पता होना चाहिए। सॉल्यूशन जब करोगे बहुत कुछ आप सीखोगे। सीखने के बाद हर एक चीज जो इंपॉर्टेंट है, जो तुम्हें नहीं पता था, उन सारे चीजों को आप अपने एनसीईआरटी में या फिर अपने नोट्स में कहीं पे हाईलाइट कर लो या फिर मिस्टेक नोट्स बना लो, जिसको कि आप लास्ट के दो से तीन दिन में रिवीजन करोगे। और अगर आपने कुछ चीजें नया ढूंढा, लाइक यार ये तो एक यूनिक टाइप का क्वेश्चन था, यार ये तो यूनिक पॉइंट है जो मुझे पता ही नहीं था, तो ऐसे पॉइंट्स, ऐसे चीजें आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों में आप पॉइंट आउट करो और उसको दिमाग में बिठा लो या फिर कहीं पे लिख लो ताकि आप भूलो ना, ठीक है। और तीसरा चीज, कोई नया फॉर्मूला आपने सीखा, जैसे होता है ना, मैं जो कोचिंग इंस्टीट्यूट का टेस्ट दिया करता था उस टेस्ट का हमें सॉल्यूशन भी मिलता था। अगर उस सॉल्यूशन में हमें कुछ नया फॉर्मूला यूज, यूज दिखाया जाता था यार कि इस क्वेश्चन में ऐसा फॉर्मूला लगाया, ये तो मुझे पता ही नहीं था, तो वो फॉर्मूला को हम अपने फॉर्मूला बुक में नोट कर लेते थे। आपको मैंने प्रॉपर फॉर्मूला शीट दे रखा है, आप जाके हमारे टेलीग्राम पे डाउनलोड कर सकते हो। हर टेस्ट से पहले ये फॉर्मूला शीट एक एक बच्चा रिवाइज करके जाएगा, एक एक बच्चा रिवाइज करके जाएगा। और हमारे टेलीग्राम पे आपको हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चंस का डेली टारगेट्स मिल रहा है, हंड्रेड क्वेश्चंस का। आप जाके देखो, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। वो क्वेश्चन बहुत सेलेक्टेड क्वेश्चन है, वो आपके लिए स्पेशली, स्पेशली वो आपके कैटेगरी के स्टूडेंट के लिए है, क्योंकि वो सेलेक्टेड क्वेश्चन है। आप हमारे बायोलॉजी के नोट्स को भी यूज कर सकते हो प्रॉपर रिवीजन करने के लिए, एकदम रैपिडली रिवीजन करने के लिए, ठीक है। और try to solve the question by own, पहले आप खुद से सॉल्व करो, अगर नहीं बनता फिर टीचर से आप पूछो, लेकिन पहले आप खुद से सॉल्व करो, नोट्स पढ़ो, एनसीईआरटी पढ़ो, रिवीजन करो जाके और फिर से सॉल्व करो। लेकिन वो क्वेश्चन पहले खुद से ट्राई करो सॉल्व करने का, क्योंकि दिमाग भी तो लगाना आना चाहिए ना। मान लो कि कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो मिस्टेक हुए, सारे चीजों का आप एक मिस्टेक्स नोट बनाओ जिसको कि आप नेक्स्ट से पहले एनी how revision करके जाओगे ही। सिमिलर टाइप के क्वेश्चन जो आप निगेटिव करके आओ या फिर अनअटेम्प्टेड है या फिर गलत किए हो, जो भी किए हो, सिमिलर टाइप के क्वेश्चंस को आपको थोड़ा बहुत और प्रैक्टिस करना है, ताकि अगर सिमिलर क्वेश्चन NEET में आए तो वो आपसे बने। मान लो कोई क्वेश्चन आया, ठीक है, क्वेश्चन में कैसे दिया हुआ, ये फॉर्मूला है, ये है, ये है, जैसे ये दिया रहेगा, हम तुरंत अपने नोट्स पे जाएंगे और हिट करेंगे कि यार यहाँ पे ये फॉर्मूला लिखा हुआ है, अब ये फॉर्मूला में ये गिवन है, ये वेरिएबल्स है, ये हमें निकालना है। जब आप दिमाग में ऐसे सोचोगे ना तो आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होगे। लाइक अगर एग्जामिनेशन में आएगा तो आप कैसे अप्रोच करोगे, ये आप पहले से प्रिपेयर होके जा रहे हो। क्या होता है ना कि बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं, बहुत लेंदी होते हैं, लेकिन उस लेंदी क्वेश्चन का एक शॉर्ट प्रोसेस भी होता है। जब आप रूम पे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होगे, वही इनकरेक्ट या फिर अनअटेम्प्टेड क्वेश्चन जब आप रूम पे सॉल्व कर रहे होगे, आप ये देखो कि यार हाँ लेंदी प्रोसेस तो मैंने सॉल्व कर लिया, लेकिन अब कोई शॉर्ट तरीका है क्या इसको सॉल्व करने का? ये स्मार्ट टेक्निक्स है क्वेश्चंस को सॉल्व करने का। टॉपर्स ऐसे ही प्रिपरेशन करते हैं, ठीक है। तो आप किसी क्वेश्चंस का एक शॉर्टकट मेथड ढूंढोगे कि कैसे इसको कम समय में सॉल्व कर सकते हैं, कौन सा स्टेप इसमें हम स्किप कर सकते हैं। क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा बट स्टेप कौन सा हम स्किप कर सकते हैं। देखो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में क्या है ना कि फिजिक्स और chemistry basically formula based question इसमें आते हैं, तो आपको फॉर्मूला को मेमोराइज करना भी स्टार्ट कर देना चाहिए। आपको बायोलॉजी में भी कॉन्सेप्ट को मेमोराइज करना स्टार्ट कर देना चाहिए। क्यों? मैं मानता हूं कि आपको आता है, मैं मानता हूं कि आपको अगर टाइम दे दूं तो आप क्वेश्चंस को पूरा का पूरा सॉल्व कर लोगे, और यही तो हो रहा है आपके साथ, यही हो रहा है। आपके पास जब सफिशिएंट टाइम होता है रूम पे तो आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हो, लेकिन एग्जाम में क्या होता है कि प्रेशर में हम क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर, नहीं कर पाते हैं। तो वही चीज का प्रैक्टिस आपको करना है, ठीक है। समझ में आ गया ये चीज आपको समझ में आया। उसके बाद मैं आपको बता रहा हूं कि हमारा डेली का टारगेट चल रहा है, या तो आप उसको फॉलो कर लो, या फिर आप, आप खुद को एक टारगेट दो कि चार पांच चैप्टर बायोलॉजी का हर रोज रिवीजन होना चाहिए, चार पांच चैप्टर हर रोज रिवीजन होना चाहिए, और रिवीजन के साथ साथ 400 अप्रॉक्स क्वेश्चन आप हर रोज सॉल्व करो, क्योंकि आपके लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्वेश्चंस को सॉल्व करना। Practice makes a man perfect, ये आपको पता होना चाहिए। रिवीजन करने का या फिर मार्क्स इंप्रूवमेंट करने का एक ही तरीका है, एक ही तरीका और सबसे बेस्ट तरीका वो है प्रैक्टिस। आप जितना ज्यादा क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा आप कॉन्सेप्ट को सीखोगे, आपको क्लैरिटी मिलेगी कि यार हाँ ऐसा क्वेश्चन आएगा तो हम ऐसे सॉल्व करेंगे। अब मैं आपको ये बता रहा हूं कि जो कैटेगरी वन के स्टूडेंट हैं, जिसका 400 से कम का नंबर है, ठीक है, 200, 300, 400 ऐसे नंबर आ रहे हैं, तो उसके लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है कि पहले आपको नॉलेज लेना है। ऑनेस्टली बता रहा हूं, आपको नॉलेज कम है, इस वजह से आपका कम नंबर आ रहा है। अब ये चीज आपको बिलीव करना पड़ेगा। अगर आप बिलीव नहीं करोगे तो फिर कुछ नहीं होने वाला। आप ऐसे ही फॉल्स होप में जीते रहोगे कि नंबर ला रहे हो 200 और आपको चाहिए एम्स दिल्ली, ये आप फॉल्स होप में हो, ठीक है। तो आपको यहां पे ये करना है कि पहले आप नॉलेज गेन करो, पहले आप रिवीजन करो, आप जाके वन शॉट वीडियो कम से कम देखो, जो चैप्टर आपका वीक है, आप एनसीईआरटी पढ़ो, आप ये सारी चीजें करोगे ना तो आपको थोड़ा बहुत नॉलेज आएगा। जब नॉलेज आ जाएगा फिर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, तब जाके आपका मार्क्स इंप्रूवमेंट होगा। जो भी चीजें मैंने अभी से कैटेगरी टू और कैटेगरी थ्री में बताया था वो सारी चीजें आपको भी फॉलो करना है। और साथ ही में आपको क्या करना है, जो चैप्टर आपका वीक रह गया है, जिससे क्वेश्चन बार बार नहीं बनता, वो स्पेसिफिक चैप्टर का आपको वन शॉट देख सकते हो। अगर बिल्कुल नहीं समझ में आया है तो वन शॉट देख लो, या फिर आप क्लास नोट्स पढ़ सकते हो, या फिर आप एनसीईआरटी पढ़ सकते हो। जो हाई स्कोरिंग चैप्टर है उस पर अच्छे से काम करो। मैंने एक लिस्ट भी आपको प्रोवाइड कर रखा है अपने टेलीग्राम पे कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का कौन कौन हाई वेटेज चैप्टर है। नहीं तो मैं आपको यहाँ पे एक बार दिखा दे रहा हूँ, ये हाई वेटेज चैप्टर है बायोलॉजी के, ये हाई वेटेज चैप्टर है केमिस्ट्री के, ये हाई वेटेज चैप्टर है फिजिक्स के, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट ले लिए। प्रीवियस क्वेश्चन से मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं नीट में, आप ये पेपर जाके देख लो, सिमिलर नहीं आएंगे बट सेम कॉन्सेप्ट पे आएंगे। तो आपको क्या करना है, प्रीवियस क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से सॉल्व करना है। सॉल्व करने के बाद वो क्वेश्चन कहां से उठाया गया एनसीईआरटी में, वहां पे जाके आपको आपको टेक्स्ट बुक पढ़ना है, क्वेश्चन का आपको एक्सप्लेनेशन पढ़ना है और try to arise similar questions from your NCERT और टेक्स्ट बुक। अगर बायोलॉजी का है, केमिस्ट्री का है, तो सिमिलर क्वेश्चन आप अराइज करने की कोशिश करो। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिसको आप ऑप्शन एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व कर सकते हो। अगर आप बोलोगे तो मैं इस पर एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा डिटेल में समझा के, मुझे कमेंट्स में बताना, ठीक है। तो लेस देन वन मिनट में क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करोगे, ये स्मार्ट टेक्निक्स वगैरह आप अप्रोच करो। और ये कैटेगरी टू के लिए भी है। जब भी आप क्वेश्चन को पढ़ते हो तो आप उसको केयरफुली पढ़ो, पेन यूज करके पढ़ो कि क्वेश्चन में क्या क्या लिखा हुआ है, हर एक चीज पॉइंट आउट करो और underline the question part. Question question का क्वेश्चन पार्ट क्या है, क्या पूछा गया है, correct incorrect, which of the following statement is incorrect, क्या पूछा गया है, ये आप पॉइंट आउट कर लो। फिजिक्स क्वेश्चन को जनरली आप फ्रेगमेंट में पढ़ो, अगर क्वेश्चन लेंदी है तो कुछ पॉइंट पढ़ो और उससे जो निचोड़ निकला उसको लिखो, लिखने के बाद फिर आगे का प्रोसेस करो। जब भी आप सॉल्यूशन करते हो तो आप खिचड़ी मत करो, ताकि आप दोबारा से आके भी क्वेश्चंस को देख सकते हो। और ये दोनों के कैटेगरी वन टू थ्री सबके लिए ये बात है। जब भी आप ऑप्शन को टिक करते हो तो उससे पहले देखो कि अदर ऑप्शन तो सही नहीं है, फिर चेक द यूनिट्स, ऑप्शन का यूनिट क्या है। ये सारी चीजें छोटा छोटा प्रिकॉशंस है जो आपको लेना पड़ेगा ताकि आप निगेटिव ना करो। बट हमारा काम है आपको प्रिपेयर करना। अगर आप अभी से प्रिपेयर हो जाते हो तो नीट में भी आपका अच्छा होगा, तुक्का मत मारना। और don't fill OMR sheet immediately. मान लो क्वेश्चन आपने सॉल्व किया, आंसर आ गया, ओएमआर शीट फिल कर दिया, ये गलती मत करना, ठीक है। और टाइम मैनेजमेंट का आप थोड़ा बहुत प्रैक्टिस करो कि किसी क्वेश्चन को अगर आप अटेम्प्ट नहीं कर पाते हो तो उसको स्किप करके दूसरा क्वेश्चन पे जाना है। टाइम मैनेजमेंट स्किल आपको आना चाहिए, क्वेश्चन को स्किप करना आना चाहिए। तो टेस्ट पेपर जरूर देना, टेस्ट पेपर दोगे तभी जाके आपको अपनी गलतियां दिखेगा। और मार्क्स कम आए तो डिप्रेस्ड मत होना, बिलीव करना खुद में कि यार यहाँ पर टेस्ट पेपर में थोड़ा बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन आता है तो मेरा मार्क्स कम भी आ रहा है तो कोई बात नहीं, नीट में हम अच्छा स्कोर करेंगे, ठीक है। All the best.